नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं PRIZONE-TZ injection. इसका जो साल्ट है दोस्तों वो ceftriaxone सोडियम होता है 1000 mg और टजबैक्टम सोडियम 125 mg इसका साल्ट होता है और PRIZONE-TZ 1.125GM ये इसकी क्वांटिटी होती है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले दवाइयों के हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका इस्तेमाल किन-किन समस्याओं में किया जा सकता है। किन-किन समस्याओं में इसलिए दोस्तों क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन होता है और यह कई मर्जों में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो जैसा कि मैंने आपको साल्ट बताया दोस्तों, ceftriaxone इसमें 1000 mg होता है और टजबैक्टम जो कि इसका सपोर्टिंग साल्ट होता है वो 125 mg होता है। और इसका इस्तेमाल जो है दोस्तों, बुखार, ठंड लग के बुखार आता हो, मलेरिया, फाइलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू, टाइफाइड और पुरानी से पुरानी खांसी, बलगम वाली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो या सर्दी हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, पसलियों में दर्द हो रहा हो, इन सभी समस्याओं में आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको जो है दोस्तों Prina health care private limited company ने बनाया है और इसका जो रेट है इस समय दो सौ चौंतीस रुपये है। और ये बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है, बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक होता है, बहुत ही बढ़िया ये काम करता है। तो इसके बाकी उपयोग दोस्तों ये होते हैं कि जैसे किसी का एक्सीडेंट हो गया हो, उसके चोट लगी हो, घाव हो गया हो, तो घाव को जल्दी ठीक करने के लिए, जख्म को जल्दी सुखाने के लिए भी आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा फोड़ा, फुंसी, जख्म, घाव जल गए हों या जले के छाले पड़ गए हों या किसी की सर्जरी हुई हो, सर्जरी के कारण जो जख्म हुआ है, जो टाँके लगे हैं, तो उस जख्म को जल्दी सुखाने के लिए और टाँकों को जल्दी से जल्दी कटने योग्य बनाने के लिए, मतलब जख्म को सुखाने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, यदि किसी का कोई भी हथियार से कट गया है, धारदार हथियार से कट गया है और जख्म हो गया है, तो उसको जख्म को जल्दी से ठीक करने के लिए भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है और बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन होता है। इन सभी समस्याओं में यह बहुत ही अच्छा काम करता है। कहने का मतलब दोस्तों यह है कि यह इंजेक्शन ऑलराउंडर है, ऑल इन वन इंजेक्शन है और इसका जो इस्तेमाल है आप सभी समस्याओं में डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किस उम्र के लोगों को कितना करना चाहिए।
तो इसके लिए जो 18 से 35 साल तक के हैं, जो 18 से 35 साल तक के हैं और उनका शरीर हष्ट पुष्ट है, शरीर का वजन मिनिमम 50 किलो होना चाहिए। और यदि 50 किलो शरीर का वजन है और इनमें से बताई गई समस्याओं में से कोई भी समस्या आपको है तो आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल सुबह और शाम दिन में दो बार 10 घंटे के गैप से कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दोनों इंजेक्शन सुबह और शाम वाले इंजेक्शन के बीच में मिनिमम 10 घंटे का गैप होना चाहिए। इसके अलावा जो 12 से 18 साल तक के लोग हैं उनको इसका इस्तेमाल दिन में एक बार आधा इंजेक्शन मतलब 500 सौ एम जी ceftriaxone और लगभग बासठ पॉइंट पाँच एम जी, साढ़े बासठ एम जी Tazobactam Injection जो है उनको दिन में एक बार लगवाना चाहिए। और दोस्तों जिन लोगों की उम्र कम है, 12 साल से नीचे वाले इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, और जो 18 से ऊपर के हैं, 35, 40 या 25, 30 तक के, और उनके शरीर का वजन और शरीर की सेहत और हेल्थ सही है, वो ही इसका इंजेक्शन का इस्तेमाल जो है सुबह शाम करें। अब दोस्तों जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट में जो है पेशेंट को चक्कर आ सकता है, उल्टी हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, आंखों के सामने अंधेरा छा सकता है, दाने निकल सकते हैं, चकत्ते हो सकते हैं, पूरी त्वचा पर जलन पड़ सकती है पेट में, और मरीज जो है वो बेहोश भी हो सकता है और बेसुध हो सकता है। तो इसीलिए इस इंजेक्शन का इस्तेमाल डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करें और अपनी मर्जी से किसी भी दवाई का इस्तेमाल घर पर करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज के वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों मिलेंगे फिर किसी दिन नए स्वास्थ्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिए, आप स्वस्थ रहें, यही मेरी कामना है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।